भाचपा प्रदेश अध्यक्ष बनने के बाद बंशी धर भगत ने उत्तरकाशी का पहला दोरा किया जहां कारिकरताओं ने बंशी धर भगत जोड़दार स्वागत किया। महीं सैकडो कारिकरताओं के साथ इस मौके पर जिला अध्यक्ष और गंगोत्री यमनोत्री के विधायक भी मौजूद रहें। प्रदेश अध्यक्ष को अपने बीच पाकर कारिकरताओं में काफी उत्तसा दिखा। वहीं नव निर्वाचित भाच्पा प्रदेश अध्यक्ष बंशी धर भगत ने 2022 में फिर से भाच्पा सरकार बनने का दावा किया। उन्होंने कहा कि जल्दी सरकार क्याबिनेट में खाली पड़े मंत्री के पदों को भरेगी। प्रतेक विधान सबा में कारिकरताओं में एक अभूत पूर उत्सा मुझे देखने को मिल रहा है। जिसको मैं अपने सब्दों में कहता हूँ एक करिंट लोगों में दोड़ रहा है। भारती जन्ता पार्टी के प्रति लोग बिलकुल आकर्शित हैं और 2022 का संकल्प मैं सबसे दोहरा रहा हूँ और मुझे उम्मीद है कि 2022 में भारती जन्ता पार्टी की सरकार 57 को क्रॉस करके 60 तक पहुंचेगी। दिल्ली में अब कल को प्रणाम आजाएगा। अध्याग जी टीरी पॉसर्टी से एक भी मंत्री नहीं है चोदर विरान साम आती है लग लग है यह सरकार का काम है सरकार करेगी अब यह इस छेत्र में कोई नहीं है ऐसे तो बहुत से छेत्र होंगे हर जिले से हर उससे होना संबव नहीं क्योंकि मंत्रीयों की लिमिट है लेकिन फिर भी कोशिच होगी कि जहां दूर तक कोई नहीं है वहाँ दैम मेरा मानना है यह वैसे तो यह सरकार का काम है लेकिन मेरी व्यक्तिकत राए है कि अब केवल 2 साल रह गहें इसलिए मंत्री मंडल का विस्तार होना ची समल भी हूं लेकिन बहुत कठोर भी हूं मैं कार करताओं को बिलकुल भगवान मानता हूं आत्मा मानता हूं भारती जंता पाल्टी की रीट की हड़ी मानता हूं कार करता के बिना कुछ नहीं हो सकता कार करता भाई वहनी हमारे सब कुछ हैं लेकिन इतना संबान के बाद भ आपको बता दें कि बैंड बाजो और ढोलनागाडों के दुन, हूलों की बोचार और नारों के बीच बंशीदर भगत मंच पर पहुंचे तो उनके आगवानी के लिए कारे करता उत्साहित थे मंजाब केसरी टीवी किलो तरकाशी से आशीश मिश्रा के रिपोर्ट